मनीज कस्यप ने गरस्ते हुए कहा था कि हमारे बाप चारा चोर नहीं है कि हम डर जाएंगे उनका सिधेत तोर पर निशाना तेजस्वी यादों पर था मनीज कस्यप कह रहे थे कि हमारे बाप फौजी है और हम सीना तान कर खड़े हैं क्योंकि फौजी का बेटा डरता नहीं चारा चोर का बेटा डरता है और हमारे बाप कोई चारा चोर करने वाले चारा चोरी करने वाले नहीं है अब उस मामले में बड़ी कारवाई हुई है, पांच पुलीस वालों को तो ततकाल प्रभाव से पटना पुलीस ने सस्पेंड कर दिया है, वो पुलीस वाले जिनके उपर मनीजकस्यप की जिम्मेदारी थी, जो उस escort में सामिल थे जिस escort के उपर या जिम्मेदारी थी कि वो मनीज कस्यप को भेवूर जेल से लेकर पटना में अदालत के परिसर में लेकर आएंगे और अदालत में मनीज कस्यप को उपस्थित करेंगे आगे आपको हम पूरी कहानी बताएंगे कि पटना SSP ने क्या कुछ कहा है और आगे अब क्या कुछ हो रहा है सब पर बातचीत करेंगे बागिया नमस्कार मेरे नाम है मोहित कुमार सिंग और आप जनता जंक्षन देख रहे है मनीज कस्यप ने उसी दिन कहा था कि आप लोग देखिएगा कारवाई होगी क्योंकि हम इस वक्द पर चारा चोर का जिक्र कर रहे है मनीज कस्यप कहते हैं कि जो एस्टालिन का बेटा है तमिलाडू के मुख्यमंत्री का बेटा उसके उपर NSA के उन्हीं लगा इन तमाम सवालों को लेकर मनीज कस्यप लगातार मिडिया वालों के सामने बोलते रहे अब इसके बाद इस मामले में कारवाई क्या हुई समझे कारवाई के बारे में बताया जा रहा है कि पुलिस मुख्याले के तरफ से निर्देश आया उसके बाद पटना SSP पुलिस कर्मी ने जो एसकोर्ट सामिल थी उस एसकोर्ट में जो पुलिस कर्मी थे उनमें से पाँच पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया जिनके उपर मनीज कस्यप की जिम्मेदारी थी अब कहा गया कि पटना पुलिस वहाँ पर लेकर आई और जो पटना पुलिस का एसकोर्ट होता है वही मनीज कस्यप के साथ सुरक्षा में था और पुरा का पुरा जो जहाँ पर पुरा का पुरा घटना हुआ वही पटना ही है तो इस लिहाज से पटना पुलिस को कारवाई के लिए कहा गया और इसके बाद पटना पुलिस ने का अब मनीज कस्य अपने बोला क्या था तो वो सीधे तोर पर तेजस्वी यादो को चैलेंज दे रहे थे या उनको चुनोती दे रहे थे वो सीधे तोर पर कह रहे थे कि चारा चोर के हम बेटा नहीं है कि हम डर जाएंगे इसके बाद वो तेज़श्वी से सवाल पुछने लगते हैं कि तुम तो यादो हो तो यादो ही कोई अगर उसके साथ गलत हुआ तो यादो के नाम पर ही कम से कम तेज़श्वी यादो यादों के घर गए होते मनिस कस्यब बकायदा नाम गिनवाते हैं कहते हैं कि यादों दरोगा जो है वो शहीद हो गया वो यादों ठेकेदार का जिक्र करते हैं वो निलेस मुखिया का जिक्र करते हैं जो जाती से यादों थे और इन तमाम लोगों का जिक्र करते हुए कहते ह कि ये तमाम लोग खत्म कर दिये गए लेकिन यादों का नेता अगर ते जस्मी है तो कम से कम यादों के नाम पर भी वहाँ पर जाते और अब देखिए उसी सिल्सिले में बड़ी कारवाई हुई पांच पुलिस कर्मियों को पट्ना पुलिस ने सस्पेंड कर दिया बताया ज किसियल का स्टडी में मनीज कस्यप ने जो बोला मनीज कस्यप जो कर रहा था उस वक्त पर आप लोग कहां थे आप लोग इस बात का जबाब दीजिए कि वहाँ पर क्या कुछ हुआ और अब आगे देखिए कि पट्ना पुलिस के द्वारा एसकोर्ट में जो जवान सामिल से वो क्या कुछ जबाब देते हैं क्या कुछ अपना असपश्टी करन देते हैं लेकिन फिलहाल इसी सिल्चले में कारवाई हुई है आपकी क्या राह है कमेंट वक्स वली कर बताईएगा आगे जो भी और तमाम जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे तमा काम खबरों के लिए मरसत बने रहिएगा क्याम एक्षब शाहल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंग बहुत बहुत धन्यवाद